देखे सर समय दूरी और चाल का यानि time and distance का second number question देखिए एक लड़का 3 km पिरती गंटे की चाल से स्कूल जाता है और 2 km पिरती गंटे की चाल से वापिस आता है और उसे कुल 5 गंटे का समय लगता है यानि कुल मतलब आने तथा जाने में 5 गंटे का समय लगता है घर से स्कूल की दूरी ग्यात कीजिए देखिए स्रीमान ये आपका घर है और ये स्कूल है ये आपका घर है और ये स्कूल है अब कोई लड़का क्या है कि 3 किलो मीटर पिरती गंटे की चाल से जाता है और क्या है वापस कितने से वापस आता है कि 2 किलो मीटर पिरती गंटे की चाल से वापस आता है और उसे जो आने तथा जाने में जो टोटल T समय लगता है वो 5 गंटे लगता है और मान के चलो स्कूल और घर के बीच की डिस्टेंस कितनी है डी है अभी मैंने एक सूथ फॉर्मला बताया था कि डी बरावर कितना होता S1 इंटू S2 अपॉन में S1 पलस में S2 इंटू T4 टाइम और ये टाइम कौन सा है ये टाइम टोटल टाइम है आने तथा जाने में ये टाइम यहां से या तक है यानि घर से लेकर सकूल जाएं और सकूल से वापस आने में जो टोटल टाइम है ये T है ठीक है तो स्पीड कितनी है हमारी S1 तीन है और S2 कितनी हमारे पास दो है और तीन पलस में दो और टाइम कितना आपके पास पांच गंटे हैं तो तीन और दो पांच पांच से पांच गट गया तो कितना हो गया तीन दूनी छे किलो मीटर तो घर से स्कूल के बीच की जो दूरी है वो छे किलो मीटर पिरती गंटे पिर सॉरी छे किलो मीटर है तो आपका A option बिलकुल correct option है